हेलो एंड welcome दोस्तों, मैं दीपक और आप देख रहे हो Dipak Shelar यूट्यूब चैनल को। दोस्तों HDFC Bank ने यूपीआई ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगाना शुरू किया और आज ही की डेट से ये सारे चेंजेस यहाँ पे HDFC Bank ने किए। अगर आप HDFC Bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे और फी और चार्जेस वाले सेक्शन में जाओगे तो आपको वहाँ पे दिखाई देगा कि आज ही की डेट में उन्होंने एक ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगाना शुरू किया है कि वो है यूपीआई ट्रांजैक्शन। यहाँ पे सबसे पहले तो शुरू किया यूपीआई ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगाना कोटक महिंद्रा बैंक ने। कोटक महिंद्रा के बैंक की कॉपी बोल सकते हैं या फिर कोटक महिंद्रा बैंक के बाद एक्सिस बैंक ने यहाँ पे ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगाना शुरू किया यूपीआई के। उसके बाद अब HDFC Bank ने भी शुरू की है आज ही के दिन से यूपीआई ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लेना। कितने चार्जेस हो गए, कौन से ट्रांजैक्शन पे चार्जेस हो गए, कितने ट्रांजैक्शन फ्री हो गए और कौन कौन से ट्रांजैक्शन आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हो और कहाँ कहाँ पे आप यूपीआई ट्रांजैक्शन करने पे आपको चार्जेस लगेंगे, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा, तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि यहाँ पे हम कौन-कौन से एप्लीकेशन यूज़ करते हैं ट्रांजैक्शन करने के लिए। यहाँ पे बहुत सारे लोग PhonePe, गूगल पे या फिर कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं जिसके मदद से आप यूपीआई ट्रांजैक्शन करते हो। एक मोबाइल नंबर आपका HDFC के साथ रजिस्टर है और वही मोबाइल नंबर PhonePe में, गूगल पे में और किसी और एप्लीकेशन में आपका रजिस्टर है, तो वहाँ से आप जो कुछ ट्रांजैक्शन करोगे यूपीआई की मदद से वो सारे ट्रांजैक्शन यहाँ पे काउंट किए जाएंगे। या फिर आप ऑनलाइन शॉपिंग करते समय भी यूपीआई की मदद से पेमेंट कर सकते हो, तो वो सारे ट्रांजैक्शन भी यहाँ पे काउंट किए जाएंगे। अगर आपके ट्रांजैक्शन होते महीने के पहले 20 ट्रांजैक्शन आपको पूरी तरह से बिल्कुल फ्री रहेंगे। 20 ट्रांजैक्शन के बाद आप कोई भी ट्रांजैक्शन करने जाओगे तो वहाँ पे आपको चार्जेस लिए जाएंगे। चार्जेस यहाँ पे दो कैटेगरी में डिवाइड किए। सबसे पहली कैटेगरी एक हज़ार रुपये के अंदर का आप ट्रांजैक्शन करोगे तो अलग से चार्जेस है, एक हज़ार रुपये के ऊपर का ट्रांजैक्शन करोगे तो वहाँ पे अलग ट्रांजैक्शन। तो हम सब कुछ जानते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे हम बात करेंगे अंडर वन थाउजेंड, अगर आप एक हज़ार के अंदर का कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको यहाँ पे कितने चार्जेस लगे। एक हज़ार रुपये के आप अंदर का ट्रांजैक्शन कोई भी करो, कोई भी यूपीआई ट्रांजैक्शन करो या फिर यूपीआई ट्रांजैक्शन में आप बैंक ट्रांसफर करो, आईएफएससी कोड और बैंक अकाउंट नंबर डाल के, तो भी आपको ट्रांजैक्शन चार्जेस लगेंगे टू पॉइंट सेवेंटी फाइव पैसे प्लस जीएसटी। मतलब लगभग ये अमाउंट होने वाला है तीन रुपये या फिर साढ़े तीन रुपये तक ये अमाउंट होने वाला है अगर आप इक्कीसवां ट्रांजैक्शन या फिर बीस ट्रांजैक्शन के बाद कोई भी ट्रांजैक्शन करने जाओगे। और एक यहाँ पे अपडेट है, अगर एक हज़ार रुपये के ऊपर का आप कोई ट्रांजैक्शन करने जा रहे हो तो उस पर आपको अलग से एक्स्ट्रा चार्जेस लगाई दिए जाएंगे। एक हज़ार रुपये के पर ट्रांजैक्शन पे बीस ट्रांजैक्शन के बाद एक हज़ार रुपये के ऊपर का कोई भी आप एक ट्रांजैक्शन करते हो या फिर जितने सारे ट्रांजैक्शन करोगे हर एक ट्रांजैक्शन पे आप four point seventy five plus G S T, मतलब लगभग पाँच रुपये से ज़्यादा, लगभग साढ़े पाँच छः रुपये चार्जेस आपको यहाँ पे जीएसटी मिला के आपसे आप पे लगाए दिए जाएंगे। तो यहाँ पे बस आपको महीने के ट्वेंटी ट्रांजैक्शन यहाँ पे फ्री में मिलेंगे। बीस ट्रांजैक्शन के बाद अगर आपको ट्रांजैक्शन करने हैं तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करता कि आप ट्रांजैक्शन करें, क्योंकि आपको वहाँ पे चार्जेस बैंक लगा दी जाएगी।
सबसे पहले तो बैंकों ने मेथड लाया कि भाई आप डिजिटल बनो या फिर डिजिटली ट्रांजैक्शन करो, या आप किसी भी दुकान पे जा पे जाके स्कैन पे के थ्रू भी अगर आप कोई क्यूआर कोड स्कैन करके ट्रांजैक्शन करोगे तो वो भी ट्रांजैक्शन इसमें काउंट किए जाएंगे। आप डिजिटल बनो, कैश ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ मत करो, आप डिजिटली ट्रांजैक्शन करो। सबसे पहले आरबीआई ने कहा, बैंकों ने कहा, और उसके बाद एक के पीछे एक बैंक यहाँ पे ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगाने के पीछे पड़े। सबसे पहले कोटक, उसके बाद एक्सिस, अब एचडीएफसी, सारे बैंकों ने यहाँ पे चार्जेस लगाना शुरू किया। और धीरे धीरे बाकी जो कुछ बचे हुए बैंक है वो भी यहाँ पे आपको यूपीआई ट्रांजैक्शन पे चार्जेस सेम ही मेथड में लाने लाने वाले। बहुत ही जल्द इसके बारे में कुछ और कुछ अपडेट मिलता है तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करूँगा। ये जो कुछ ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगा दे रहा है, मुझे तो ये बात थोड़ी भी पसंद नहीं। आप लोगों को क्या लगता है कि भाई यूपीआई ट्रांजैक्शन पे चार्जेस लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए, आप मुझे नीचे कमेंट में जाके बता सकते हो। बस आज के वीडियो में इतना है दोस्तों। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप लोगों को क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे आने वाली बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है। बस आज के वीडियो में इतना है दोस्तों। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।